हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले ज़रूर कहना चाहूँगा, FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल के ऊपर कल साढ़े दस बजे जिस चीज़ का मतलब टॉपिक का आप लोग इंतज़ार कर रहे थे कि जो हमारा निफ्टी फिफ्टी रहता है, वो निफ्टी फिफ्टी में जो शेयर्स आते हैं उसके पीछे जो छः क्राइटेरियाज की मैं बात करता हूँ, सो वो कौन से छः क्राइटेरियाज है, सो वो उससे रिलेटेड वीडियो कल आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा। आप देख सकते हो थर्ड अप्रैल 2021 साढ़े दस बजे यहाँ पे STOCK MARKET CLASSES इस चैनल के ऊपर आ जाना। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, कुछ तो आप लोगों को नया सीखने को यहाँ पे मिल जाएगा। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे जो टॉपिक है बहुत सारे लोगों ने भी रिक्वेस्ट किया था, जो कि अगर मैं बात करूँ इससे पहले भी मैं वीडियो बना चुका था, बट तभी की सिचुएशन अलग थी क्योंकि एक कंपनी में OFS आना बाकी था एंड वो OFS की सिचुएशन अभी फिलहाल खत्म हो चुकी है। सो टॉपिक बहुत ही सिंपल है, रेलवेज के दो दिग्गज स्टॉक, एक है RVNL एंड दूसरा है IRFC। सो इन दोनों स्टॉक की अगर हम लोग बात करें तो इनका कंपैरिजन कौन सा स्टॉक इनमें से बेहतर है, हर एक स्टॉक के अपने एडवांटेज होते हैं, हर एक स्टॉक के अपने डिसएडवांटेज होते हैं। सो कौन से स्टॉक में हम लोगों ने अगर निवेश करना चाहिए तो इसी से रिलेटेड बात इस वीडियो में हम लोगों को देखने को मिलने वाली है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले शुरुआत करेंगे हम लोग यहाँ पे RVNL से। सो इसके पहले भी मैंने सेम टाइप का टॉपिक कवर किया था एंड तभी की बात अलग इसीलिए थी क्योंकि तभी OFS नहीं था, तो तभी मैंने आपको यूजुअली बताया था कि अगर आप चाहो तो RVNL को अवॉइड कर सकते हो, एक बार OFS खत्म हो जाने दो, उसके बाद आप चाहो तो एंटर कर सकते हो। सो RVNL की बात करें तो आप खुद देख सकते हो यहाँ पे कंपनी अभी तीस रुपये के आसपास हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है। अभी भी देखा जाए तो तीस रुपये का मतलब बहुत ही सस्ता स्टॉक है। इन दोनों स्टॉक के एडवांटेज क्या है कि ये सस्ते तो ज़रूर है, चलो बीस तीस रुपये के दोनों स्टॉक्स है, बट सबसे बड़ा एडवांटेज है कि सभी लोगों को पता है ये स्टॉक डूबेंगे नहीं। यस, ऐसा नहीं हो जाएगा कि ये एक दो रुपये पे आ जाएंगे क्योंकि रेलवे से जुड़े हुए हैं एंड रेलवे सरकार के अंडर आती है। सो ये कंपनी को कारोबार तो यहाँ पे मिलने ही वाला है, इनका बिजनेस चलने ही वाला है। सिर्फ एक ही डिसएडवांटेज है इन दोनों स्टॉक में कि कंपैरेटिवली स्लो चलेंगे। Yes, PSU stock usually slow चलते हैं, प्राइवेट कंपनी की तरह वो फटाफट फटाफट नहीं भागते हैं, राइट। एक दो एक्सेप्शंस हो सकते हैं, बट अगर हम लोग बात करें तो ये एक डिसएडवांटेज जरूर यहाँ पे रहने वाला है। सो RVNL की बात करें तो तीस रुपये पे ये स्टॉक यहाँ पे देखने को मिल रहा है। क्या स्टॉक खराब है? बिल्कुल भी नहीं, स्टॉक बहुत ही अच्छा है, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस भी देता है। अगर हम लोग रिसेंटली परफॉर्मेंस की बात करें सो बारह परसेंट के आसपास डिलीवरीज है, ये कोई बात नहीं, ये चीज़ें फ्लक्चुएटिंग मैनर में रहते हैं। इलेवेंथ जैन को ये कंपनी थर्टी फाइव रुपीज़ तक गई थी, थर्टी फाइव टू थर्टी सिक्स, उसके बाद तो वापस नीचे आना, ये बातें तो यूजुअली चलती रहती है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें RVNL की, सबसे खास बात कि कंपनी कोई भी सिलेक्ट करने से पहले एक बार देख लेना कि कंपनी क्या प्रॉफिटेबल है या नहीं, मतलब अच्छा परफॉर्मेंस दे रही कि नहीं। रेवेन्यू तो कंपनी का ठीक ठाक यहाँ पे नजर आ रहा है, क्या कंपनी प्रॉफिट कमा पा रही है रेवेन्यू से, तो वो हम लोगों को चेक करना है। तो आप खुद यहाँ पे देख सकते हो कंपनी का प्रॉफिट बहुत ही शानदार है, ये है कंपनी का प्रॉफिट, पिछले क्वार्टर से तो साफ जंप है, ईयर ऑन ईयर बेसिस से भी अच्छी खासी जंप यहाँ पे नजर आ रही है। शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखाने की कोई जरूरत नहीं क्योंकि seventy five to twenty five का रेशो अभी कंप्लीट हो चुका है, OFS अभी अभी आया है, तो हम लोग कह सकते हैं RVNL के ऊपर एक जो लटकती हुई तलवार थी जो कभी ना कभी गिरने ही वाली थी, हम लोगों को पता है, सिर्फ टाइम फ्रेम एग्जैक्टली नहीं पता था, तो वो भी सारा जो माजरा था वो अभी यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। सो क्या RVNL ख़राब कंपनी है? बिल्कुल भी नहीं दोस्तों, बहुत अच्छी कंपनी है, रेलवे से जुड़ी हुई कंपनी है एंड बहुत अच्छी कंपनी है। मतलब इस बात को मोटिवेशन फैक्टर में मत पकड़ लेना, मतलब तीस रुपये का है तो चलो बहुत रुपया लगा देते हैं। मैं इसके पहले भी बोल चुका हूँ, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कौन सा भी शेयर हो, हमेशा आप लोगों ने यहाँ पे क्या करना चाहिए, लमसम अमाउंट कभी भी लगाना नहीं चाहिए। जब जिस दिन आप लमसम अमाउंट लगा दोगे उस दिन आप लोग बाय ऑन डिप्स का एवरेज करने का एडवांटेज खो बैठोगे, क्योंकि बाजार में बहुत सारी अनसर्टिनिटीज रहती है। आज बाजार ऊपर है, कल कोई नेगेटिव न्यूज़ आएगी तो बाजार वापस नीचे, बहुत बड़ी नेगेटिव न्यूज़ आई जाएगी तो बाजार वापस बहुत तेज़ी से नीचे, तो ये चीज़ें चलती रहती हैं एंड ऐसे वक्त में आपके पास कैश होना ज़रूर चाहिए। RVNL की बात करें तो लंबे अवधि का चार्ट पैटर्न हम लोग को इतना देखने को नहीं मिलेगा, एक नॉर्मली चार्ट पैटर्न है, बट एक कंपनी के साइज़ के हिसाब से आप लोग देख सकते हैं उन्नीस रुपये के अंदर हम लोग को ये स्टार्ट होते हुए देखने को मिला था। एंड साइज़ के हिसाब से अगर हम लोग बात करें फिफ्टी परसेंट का रिटर्न मिलना एंड वो भी दो साल के अंदर, नॉट बैड, बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस, जिसमें ये कोविड का पीरियड भी हो गया। तो हम लोग जरूर कह सकते हैं कंपनी का परफॉर्मेंस ये बता ही देता है कि कंपनी फंडामेंटली स्ट्रांग है, कंपनी बहुत अच्छी है, एक small cap mid cap quality में, एंड वो भी सरकार बैक कंपनी रेयरली हम लोग को ऐसी चीज़ें देखने को मिल जाती है। सो अगर आपके पास RVNL है, मैं डेफिनेटली कहना चाहूँगा अगर आप चाहो तो यहाँ पे और भी कंटिन्यू यहाँ पे कर सकते हो। सर ये पचास कब जाएगा किसी को नहीं पता है, फिक्स टाइम करके कोई भी चीज़ नहीं होती है, राइट, पर जाएगा ज़रूर, इतना हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं। आप जितना हो सके लंबी अवधि के लिए अगर आप निवेश करके बैठ जाओगे ज़रूर आप अच्छे खासे रिटर्न कमा सकते हो। दो साल में फिफ्टी परसेंट मतलब बहुत ही शानदार, एंड शानदार इसीलिए क्योंकि बीस रुपये का स्टॉक था तभी, तो बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस ज़रूर है। हालांकि जिन्होंने होल्ड किया होगा उन्हीं को वो एंजॉय करने को मिल रहा है, जिन्होंने मैदान बीच में छोड़ा होगा उनको तो डेफिनेटली ये स्टॉक का मतलब फ़ायदा नहीं हुआ होगा। सो क्या स्टॉक अच्छा है? बहुत अच्छा है, मैं अभी भी कहना चाहूँगा। क्या फ्रेश बाइंग की जा सकती है? तो मैं इसके पहले भी आप लोगों को बता चुका हूँ, ये आंसर आपको बहुत बार अभी सुनने को मिलेगा क्योंकि प्रैक्टिकल में यही आपको आंसर दे सकता हूँ। अगर अभी आपको फ्रेश बाइंग करनी है दोस्तों, जो बड़े इन्वेस्टर होते हैं, म्यूचुअल फंड रहते हैं, वो कब निवेश करेंगे? अभी डायरेक्टली निवेश नहीं करेंगे, वो अभी कंपनी के क्वार्टर फोर के नंबर्स देखेंगे, जो कि हम लोगों को भी पता है कि यूजुअली नंबर्स इतने खास नहीं रहेंगे, रेलवे से जुड़ा हुआ है, बट स्टिल जो पिछला परफॉर्मेंस कंपनी मेंटेन करके आई हुई है वो डेफिनेटली वो मेंटेन यहाँ पे करेंगे। फिर भी यहाँ पे हम लोग को बड़े इन्वेस्टर भी इस कंपनी में यहाँ पे हिस्सा खरीदते हुए भी देखने को मिल सकते हैं। सो RVNL की बात करूँ, कंपनी बहुत शानदार है, आप चाहो तो कंटिन्यू यहाँ पे कर सकते हो। कंटिन्यू रहना मतलब ये मत पकड़ना कि ये ट्वेंटी नाइन का शेयर ट्वेंटी फाइव तक नहीं आ सकता, वो तो डिपेंड करता है मार्केट की कंडीशन कैसे है, वो तो अप्स एंड डाउन चलेंगे। हाँ, बट इतना तो ज़रूर है कि ये कंपनी दस रुपये तक नीचे आई थी, अभी आज तीस रुपये पे, तो कंपनी में कमबैक करने का पोटेंशियल ज़बरदस्त है। सो जिनके पास भी होल्ड ज़रूर करना, जो भी फ्रेश बाइंग करना चाहता है, right, and safely fresh buying करना चाहते हैं, ऑब्वियसली आप लोगों ने क्वार्टर फोर के नंबर्स देखने चाहिए। नंबर अच्छे हैं तो डेफिनेटली आप लोग इसको खरीद सकते हैं, चाहे वो स्टॉक फिर थर्टी वन थर्टी टू पे भी खरीद लोगे तो भी चल जाएगा, बट आपका स्टडी गलत नहीं रहेगा, राइट। तो इतना अगर आप लोग अभी तक निवेश नहीं कर चुके, सो क्वार्टर फोर के नंबर अभी अप्रैल स्टार्ट हो चुका है, अभी नंबर्स आ जाएंगे। सो एक बार देख लेना, नंबर्स अगर अच्छे आ जाएंगे मैं खुद वीडियो बना के आप लोगों को बता दूंगा इनके नंबर्स कैसे हैं एंड देखा जाए तो एक इनका एडवांटेज भी है, सरकार बैक कंपनी है ना, वैसे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, वो आज नहीं तो कल भागेगी ही भागेगी। सो आप चाहो तो वैसे बाय भी कर सकते हो, बट आपको टाइम देना आना चाहिए। आप टाइम नहीं दोगे तो फिर आप लोग इस स्टॉक से एग्जिट करके यहाँ पे निकल सकते हो। तो इसलिए कहना चाहूँगा कि यहाँ पे पेशेंस होना चाहिए इन कंपनीज में अगर आप निवेश करते हो तो। बात RVNL की हो गई, बट सेम चीज़ कहना चाहूँगा IRFC के लिए भी। यस, IRFC की अगर मैं बात करूँ, आप मेरे पुराने वीडियोस देखना, मैं अभी भी बोल चुका हूँ उन वीडियोस में कि वे 25 पे चल रहा है ना, वो आ जाएगा, नीचे भी आ जाएगा, 22 पे भी आ सकता है, 21 पे भी आ सकता है, 20 पे भी, बट कंपनी खराब नहीं है। कंपनी देखा जाए तो एक मोनोपोली टाइप का भी बिजनेस एंजॉय करती है, फाइनेंस से जुड़ी हुई एनबीएफसी की कंपनी है एंड रेलवेज को फाइनेंस प्रोवाइड करती है। सो एक बात तो ज़रूर है कि यहाँ पे मतलब एक कॉमन सवाल पूछा जाता है कमेंट सेक्शन में, ये IRFC, IRFC भागेगा कब, भाग ही नहीं रहे। तो दोस्तों ये भागेगा ऐसे नहीं, जितना स्टॉक छोटे होते उसमें उतनी ही रफ्तार धीमे धीमे रहती है। आप ये एक्सपेक्ट मत करना कि ये बजाज फाइनेंस जैसा फटाफट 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 भागते चला जाएगा, बिल्कुल नहीं, ये धीमे धीमे करके भागते हैं। एंड यही मतलब मैं बोलता हूँ ना, आप एडवांटेज देखते हो कि चलो प्राइस का एडवांटेज आपको मिल गया, 20-30 रुपए में कौन सा स्टॉक मिलता है, मतलब अच्छा वाला, तो ये अच्छा तो ज़रूर है, अगर आपके पास है तो आपको डरने की तो बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बट यहाँ पे ये एडवांटेज है ना, तो एक साइलेंटली डिसएडवांटेज भी रहेगा। डिसएडवांटेज मतलब क्या कि ये धीमे चलेंगे, आप जैसे सोचते हो वैसा नहीं भागेंगे। अगर हमारी तरफ सोचने के हिसाब से अगर मार्केट भागता तो सभी लोग आज मार्केट में करोड़ों कमा होते। तो मार्केट में पैसा कौन कमाता है? एंटर तो बहुत लोग करते हैं, जो मार्केट में टिकता है, पीच पे खड़ा रहना आना चाहिए, वो ऑटोमेटिकली पैसा यहाँ पे कमा लेगा। सो IRFC की भी यही बात है कि ये 25 का था, अभी नीचे जा रहा है, नीचे जा रहा है करके अभी हम लोग क्या करें। मैं अभी भी कह रहा हूँ आपको कि आपको होल्ड करना आना चाहिए, आप होल्ड नहीं कर पाओगे तो आपको रिटर्न्स नहीं मिलेंगे। एक टाइम ऐसा आएगा कि ये स्टॉक आपको 30 रुपया, 35 रुपया, 40 रुपये पे भी देखने को मिलेगा। फ्यूचर की अगर मैं बात करूँ तीन साल साल के बाद, मतलब ईयर्स के बाद, एंड तब आप कैलकुलेट करेंगे क्या इसमें होल्ड करता तो पैसा मिल जाता। सो IRFC जिसके पास भी है, पैनिक होने की कोई ज़रूरत नहीं है दोस्तों। मार्केट में मेन कला यही है इन्वेस्टर की, जो ज़्यादा से ज़्यादा प्रेशर हैंडल कर पाएगा वही मार्केट में टिक पाएगा। ऑब्वियसली वो स्टॉक अच्छा होना चाहिए। तो क्या IRFC अच्छा स्टॉक है? यस, डेफिनेटली अच्छा स्टॉक है। क्या मैं ऐसे ही बात कर रहा हूँ? बिल्कुल नहीं। मैं अच्छा है स्टॉक कौन से बेसिस के ऊपर कह रहा हूँ? ऑब्वियसली मेरे पास भी कोई तो ठोस कारण होनी चाहिए। फिलहाल तो गिरावट में यहाँ पे 55% डिलीवरीज तो देखने को मिल रही है, जो कि अच्छी बात है। सो मेरे पास कारण कौन सा है? सबसे पहले रेलवे से जुड़ा हुआ है, सरकार बैक कंपनी है, मतलब कुछ होगा तो नहीं, राइट। कर्जे से कोई चिं-, चिंता की बात नहीं। एक देखा जाए तो एनबीएफसी, एनबीएफसी में तो बैलेंस शीट वैसे भी रहती ही रहती है, मतलब कर्जा रहेगा ही रहेगा, वही तो उनका मेन बिजनेस है। एंड कंपनी का फिलहाल का परफॉर्मेंस, रेवेन्यू आप देख सकते हो, कंपनी का रेवेन्यू अच्छा चल रहा है। क्या कंपनी प्रॉफिटेबल है? तो वो भी हम लोग चेक कर लेते हैं। देखिए कंपनी का प्रॉफिट भी हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं। हालांकि अगर मैं बात करूँ तो ये पुराने प्रॉफिट है ऑब्वियसली। अगर हम लोग इस तीन को भी अगर फिलहाल देखें 19, 20, 20 के, फिर भी हम लोग को इनलाइन प्रॉफिट देखने को मिल रहा है, मतलब प्रॉफिट मेंटेन रखा हुआ है। सो इतना मैं ज़रूर कह सकता हूँ कि एक एडवांटेज बहुत ज़बरदस्त है आप लोगों के पास कि एक सरकार बैक कंपनी, तो इन कंपनीज को कुछ होगा नहीं।
राइट। ये कंपनी जिंदा ज़रूर रहेगी, ये एक दो रुपये तक हम लोग को कोई क्रैश भी होते हुए देखने को नहीं मिलने वाले हैं। सो ये ज़बरदस्त एडवांटेज आप लोगों के साथ ज़रूर है। बट जो मैं हमेशा आप लोगों को वीडियोस में बताता ही हूँ, आप मेरा कोई भी वीडियो उठा के देख लेना, जब भी मैं IRFC की बात करता हूँ RVNL का एग्जाम्पल दिखाता हूँ। क्यों दिखाता हूँ? ये चार्ट पैटर्न हमेशा दिखाऊंगा मैं, क्योंकि यही तो एक्चुअल खेल है जो कि आप देख सकते हो। 35% बीच में क्रैश हुआ था एंड लोग यहाँ पे निकल गए। कितना भी अभी अभी सुनने के लिए बहुत अच्छा लगेगा कि हम लोग रुकेंगे करके, जिस दिन स्टॉक वाकई में क्रैश हो जाएगा, गिर जाएगा, तब हम लोग निकल जाते हैं। दस रुपये तक आया था ये स्टॉक एंड लोग निकल गए। आज आप देख सकते हैं वही स्टॉक हम लोग को तीस रुपया, मतलब कुल मिला के पचास परसेंट, जैसे मैं बोलता हूँ ना, ये फिफ्टी परसेंट एंजॉय कौन कर रहे हैं? जिन्होंने ये जो जख्म है उसमें भी जो मतलब बहुत ही हॉस्टाइल एनवायरनमेंट था, मतलब बहुत ही ख़राब एनवायरनमेंट था यहाँ पे। ऑब्वियसली दस रुपये तक स्टॉक आना अच्छी बात नहीं होती है, पोर्टफोलियो माइनस में चले गए थे एंड आज वो प्रॉफिट में क्यों है? क्योंकि उन्होंने इस टाइम पे हिम्मत दिखाई, तो उन्हीं को जाके ये मिठाई मिल रही है फिफ्टी परसेंट की। सो ये कहानी हर स्टॉक में एप्लीकेबल होती है। आप कौन सा भी मेरा वीडियो उठा के देख लेना, आपको ये एग्जाम्पल मिलेगा ही मिलेगा। सिर्फ वो स्टॉक अच्छे होने चाहिए, ऐसा नहीं कि स्टॉक बर्बाद है, लेफ्ट टू राइट पूरा नीचे स्टॉक का क्रैश हुआ है और आप बोल रहे हो कि मैं होल्ड करूंगा, तो फिर होल्ड करके ही बैठ जाओगे। सो, इतना ही कहना चाहूँगा दोस्तों, ये दोनों कंपनी गजब के, RVNL हो, RVNL में खतरा अभी टल चुका है OFS का, आप वहाँ पे जा सकते हो। सर IRFC में भी तो OFS आ सकता है, टाइम लगेगा, अभी अभी तो OFS से ही एंटर किया है उन्होंने, वो OFS फ्यूचर में आ जाएगा तब ये शायद से तीस पैंतीस तक भी हो सकता है, राइट। तो उस बात की चिंता आप लोगों ने फिलहाल यहाँ पे करनी नहीं चाहिए। एंड कंपनी के नंबर्स भी अच्छे हैं। सो दोनों कंपनी की अगर मैं बात करूँ, दोनों कंपनी क्वालिटी वाइज अच्छे हैं। एंड वापस कहना चाहूँगा, बीस तीस रुपये में जो क्वालिटी आपको मिल रही है, जो स्टॉक्स मिल रहे हैं, एटलीस्ट बाकी स्टॉक्स जो कि एक ज़माने में चार सौ पाँच सौ थे और बीस तीस में चल रहे हैं, उनको पकड़ने से अच्छा आप ऐसे स्टॉक में जाओगे एंड टाइम दोगे। टाइम देना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। किसी भी चीज़ को ग्रो करने के लिए टाइम लगता है। कोई भी पेड़ अगर आप लोग देखोगे वो एक दो दिन में ग्रो नहीं होता है। जो भी पेड़ एक दो दिन में ग्रो होता है वो एक दो दिन के बाद मुरझा भी जाते हैं। एंड ये प्रैक्टिकल है, कोई फिलोसॉफी नहीं दे रहा हूँ। अगर आप देखोगे इन स्टॉक्स में पैसा लगाओगे एंड होल्ड करोगे, होल्ड करना आना चाहिए, ये बहुत टफ बात है होल्ड करना, तो आप डेफिनेटली अच्छा खासा रिटर्न कमा पाओगे। सो RVNL के शेयर होल्डर जरूर होल्ड करके आगे बढ़ लेना। फ्रेश बाइंग करने के लिए क्वार्टर फोर नंबर देख लेना। IRFC की बात करें तो बहुत सारे लोग रिटेल इन्वेस्टर ऑलरेडी इसमें निवेश करके बैठे हुए हैं एंड उनका पोर्टफोलियो लाल है। अभी भी कहना चाहूँगा होल्ड कर लीजिए। एग्जाम्पल RVNL के मैंने दिखा दिया है, उससे अगर आप कुछ सीख पाए तो ज़रूर आप लोग मतलब आगे बढ़ सकते हो। क्या IRFC में हम लोगों ने यहाँ पे फ्रेश बाइंग करनी चाहिए? आप चाहो तो कर सकते हो, क्वार्टर फोर के नंबर्स देखने के बाद भी कर सकते हो। ओवरऑल कंक्लूजन यही रहना चाहिए कि इस स्टॉक में एंटर करने वाला कोई भी बंदा ये नहीं बोलना चाहिए कि मैं लॉस में निकल गया करके, क्योंकि मुझे डर लग रहा था गिरावट का। आप टाइम दोगे, ये एक over the period of time आपको रिटर्न्स देने वाले स्टॉक है, सिर्फ आपको होल्ड करना आना चाहिए। सो जितनी भी पॉसिबिलिटी थी वो मैंने आपको यहाँ पे बता दी। दोनों स्टॉक में अगर आप चाहो तो फिफ्टी फिफ्टी भी निवेश कर दोगे तो भी चल जाएगा। दोनों स्टॉक क्वालिटी वाइज बेस्ट ही है, सरकार बैक कंपनी है, रेलवे से ही जुड़े हुए हैं। सो एज सच कोई भी चिंता की बात यहाँ पे नहीं है। अगर आपको लगता है कि फाइनेंस में फिलहाल गड़बड़ होगी तो आप IRFC को थोड़ी देर के लिए अवॉइड कर सकते हो, RVNL के साथ जा सकते हो।
बट देखा जाए तो ओवरऑल दोनों के परफॉर्मेंस यहाँ पे इन लाइन ही हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। सो दोनों स्टॉक अगर आपके पास रहेंगे डेफिनेटली होल्ड करना, कोई भी लॉस में बेचने की जरूरत नहीं है। सो आई आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो जरूर इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।